नमस्ते सभी को, आज हम बनाने वाले हैं बेसन का मोहन थाल। इसके लिए लिया है हमने डेढ़ किलो बेसन। अब हम इसमें डालेंगे घी, लगभग चार चम्मच मोयन के लिए, और इसे अच्छे से बेसन में मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें पानी डाल के टाइट टाइट सा गूंथ लेंगे। हमें इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है, हमें एक टाइट डो के रूप में गूँथ लेना है। ये देखिए हमने गूँथ लिया है बेसन को, कुछ ऐसा रखना है हमें, ज़्यादा पतला नहीं करना है और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना है। अब हम इसकी रोटियां बनाएंगे। रोटियों को हमें अच्छे से सेक लेना है, जैसे गेहूं के आटे की रोटियां सेकते हैं। ये देखिए हमने सारे बेसन की रोटियां सेक ली है और अब हम इनको कूटेंगे इमाम दस्ते में कुछ ऐसे तोड़कर। ये देखिए हमने रोटियों को कूट लिया है और अब हम इसे चलनी से अच्छे से छान लेंगे, जिससे कि मोटे-मोटे दाने ऊपर रह जाए। इनको हम दोबारा कूटेंगे। ये देखिए छानने के बाद अब हमारा कुछ ऐसा हो गया है बेसन। अब हम एक कढ़ाई में डालेंगे घी लगभग 250 ग्राम और इसमें अब हम बेसन को सेकेंगे जिसने हमें, जिसे हमने छान के रखा था। इसको अच्छे से सेक लेंगे हम और इधर बनाएंगे हम चाशनी। चाशनी के लिए लिया है हमने पानी। पानी हमने दो लीटर लिया है, क्योंकि बेसन हमारा डेढ़ किलो था, इसलिए हम आधा किलो पानी ज़्यादा लेंगे। और इसमें डाल दी है हमने चीनी। हमें चीनी एक चौथाई ज़्यादा ही डालनी है बेसन से। हमारी चीनी मेल्ट हो गई है और अब हम इसमें डालेंगे दूध, जिससे कि चाशनी का कचरा निकल जाए। ये देखिए चाशनी का कचरा ऊपर आ गया है और अब हम इसे एक जारे की मदद से उतार लेंगे। कचरा उतारने के बाद हमारी चाशनी कुछ ऐसी दिख रही है। अब हम इसमें डाल देंगे फूड कलर, कलर के लिए, जिससे कि मोहनथाल का कलर अच्छा दिखे। हमें चाशनी ज़्यादा गाढ़ी और ना ज़्यादा पतली रखनी है, बस वो चिपचिपाहट करने लग जाए। और अब चाशनी को हम डाल देंगे बेसन में और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। बेसन हमें, बेसन को हमें नीचे उतार कर ही चाशनी मिक्स करनी है।
और इसको अच्छे से कम से कम भी दस मिनट तक ऐसे चलाते रहेंगे जिससे कि चाशनी अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए, ये कुछ गाढ़ा हो गया है और अब हम इसमें डालेंगे इलायची पाउडर टेस्ट के लिए। ये देखिए, हमारा मोहन थाल बनकर तैयार हो गया है। कितना अच्छा दिख रहा है और ये बहुत आसानी से बनता है और बहुत जल्दी बन जाता है इस तरीके से।